हेलो फ्रेंड्स, मैं काकुली कर्मकार, मेरे यूट्यूब चैनल MLS KK में आप सभी का स्वागत है। मैं इस वीडियो में आपसे Neurologist किसे कहते हैं और हम किन किन बीमारियों के लिए Neurologist को दिखाते हैं या दिखाना चाहिए, उसके रिगार्डिंग इस वीडियो में आपसे इंफॉर्मेशन शेयर करूंगी। मैंने मेडिकल सेक्टर में या Health Care सेक्टर में बहुत सालों तक काम किया है, तो मुझे थोड़ी बहुत जो भी नॉलेज है मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, तो होपफुली मेरी जानकारी आपको अच्छे अच्छे लगेंगे, तो मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिए। सबसे पहले जानते हैं Neurologist किसे कहते हैं। ए डॉक्टर और स्पेशलिस्ट और scientist who studies nerve and treats their diseases called a neurologist. तो इसमें इसको आसान भाषा में कहे तो एक विशेषज्ञ चिकित्सक या वैज्ञानिक जो तंत्रिका तंत्रिकाओं का अध्ययन करता है और उनके रोगों का उपचार करता है, उन्हें हम लोग स्नायु रोग विशेषज्ञ या Neurologist कहते हैं। तो Neurologist को स्नायु रोग विशेषज्ञ भी कहा जाता है। तो इसको हम लोग Neurologist को अदर वे में इस तरह बोल सकते हैं, neurologist are specialist who treat diseases of the brain and spinal cord, peripheral nerves और मसल। तो जो भी डॉक्टर या Specialist डॉक्टर या साइंटिस्ट हमारे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड और पेरिफेरल नर्व्स और मसल्स के चिकित्सा चेकअप करते हैं और बीमारियों का इलाज करते हैं, उन्हें हम लोग Neurologist कहते हैं। तो अब जानते हैं किन किन बीमारियों के लिए हम लोग Neurologist को दिखाया जाता है या हम दिखान हमें दिखाना चाहिए। तो मोस्ट Common Neurological problems, ऐसे तो Neurological problems के अंडर में बहुत सारे आपको प्रॉब्लम्स आते हैं, लेकिन ये आपका मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम है। तो चलिए देखते हैं। Acute spinal cord injury, Alzheimer disease, Parkinson disease, headache, stroke, multiple sclerosis, ataxia, Bell's palsy, brain tumour, cerebral aneurysm, epilepsy and seizures. ये आपका मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम है न्यूरोलॉजिकल, जिन बीमारियों के लिए हमें Neurologist के पास जाना चाहिए। तो होपफुली मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और।